नमस्कार मैं स्वारब गोष्ट स्वामी हम आपको बताएं कि एक राजा बेटी करके एक महला थी जो इन दोर से चलके ललितपूर आई थी और जो कहें कि उसका रस्ते में डिलेवरी हो गई थी तो उसको लेके अखले से आदब ने एक राजा बेटी नाम है पुनीत उसके पती का नाम है और साथी साथ जो है वर्ख्रिया जो गाउं है उसकी वो ये निवासी बताई जा रही है तो इस महला को एक लाग रुपए की मदद अखले से आदब द्वारा की गई है और साथ से ग्याराजार रुपए जब उसकी डिलेवरी हुई थी उसी समय भी दिये गए थी तो समाजबादी पाइटी के जिलाद जो तरक यादब है वो उसके घर पर आकर उसकी इस्टिती के जायजा लिया है उससे बात की और उसे एक लाग रुपए जो मिले हैं उसकी उसको जानकारी भी दिये तो कहीं ना कहीं अखले से आदा दोवारा जो घोश्वाएं की जा रही थी वो जमीन पर हकीकत होती हुई नजार आ रही है और एक लाग रुपए उस सहरिया महला के लिए मिले हैं और इसी प्रकार से लोगों से अपील भी की जा रहे हैं किसी प्रवासी मजदूद तो वो समाजवादी पाइटी के कारिकरताओं से सपर कर उन्हें बताएं अपनी समस्या बताएं और समाजवादी पाइटी तो मैं तो मैं जो लेलो जो कागाज का रहे हैं ये एक लाख रुप्या अखलेस यादब ने भेजे हैं इनको जैसा ही इनकी ख़बर मिली के इसने शड़क मलब रस्ते में बच्टी को जनम दिया है अखलेस जी ने तुरम तो नेपाल सिंग आये ते तुम कुछ देगाए ते और एक लाख रुप्या अखलेस यादब ने दिया है बहुत बढ़ी है इस बच्ची को हमाई चुब कामना बच्ची की तरफ से प्रेम है सब लोग बच्ची को नाम अगला का दो बच्ची को बढ़ाने अपने घर में और अपने बच्चों को पढ़ाने लखाने में उप्योग करना देखवा लागा तुनी बच्ची को बढ़िया जो है अच्छी सिक्षा दलाओ और बच्चे के हैं उन बच्चों को भी पढ़ाओ लखाओ बच्चों को पढ़ाने लखाने पर खर्श करो लेका अगर लोग अगर यहां तो बला लो नुदा जाम तुम तर्ल आपता लो बच्ची का आगा देंवाजाब फ़ांग वाइजाब पच्ची एजाब पढ़ लेका है यह थोरो डा धंस्तम सिक्षा दानागे च्ची क्वार जो पढ़िया देख़ थना डेख दूरें रिख़नाका देख़स्टवया मान्टी अज़ग एग आपकान आवास में वजोच कर दो नहीं जटैने हैं अखले स्यादब दूरा आपकी बहू के खासे में एक लाख रोपए भेजे गए है जये जये साब एक लाख रुपर जी ने हमको सहाथा पूरी पूरी की है, वोर 11,000 है पहले मिली थी? आप लेगन की किरपा है हमारे देश का कड़ोरों मजदूर बाहर जाके काम करता है और बाहर काम क्यों करता है कि तुम्हें गाओं में काम नहीं है तुम गाओं में काम नहीं है इसलिए तो बाहर जाते हो अगर गाओं में ही काम हो तो तुम बाहर नहीं जाओगी लेकिन कड़ोरों आदमी खासकर अपने बुन्देल खंड़न का लाखों आदमी बाहर काम करता है उनी मेंसे ये काम करती थी राजाबीट जो इंदोर से आ रही और इसकी बच्चा हो गया वहाँ बारा बैट रहे हैं हमारे जो पार्टी के मुखिया है माननी अखले से आदव उनको जब ये पता लगा कि ये ऐसा ऐसा हो गया है तो उन्होंने तुरंट कहा कि मदद करो उसकी और उन्होंने अपनी जेब से एक लाख रुपया उसके खाती में दिये और ये एक लाख रुपया कोई बड़ी चीज नहीं है हम लोग इसलिए नहीं आए कोई हमने ऐसान कर दिया है इस तरब बे हैं जो जुपड़िया है वास फूसकी उसमें दे रहे हैं उनके लिए कोई काम ये सरकार नहीं कर दे आपको याद होगा कि जब अखले से आदा मुखमंत्री थे तो सभी को किटे मिलती थी खानी मिली के नहीं मिली पूरी केट जिसमें आलू भी आटा भी तेल भी घी भी दूद भी सब मिलता था जैसे ही ये सरकार बदली ये सरकार आई इसना दिया ये सरकार जो है वो गरीब की और किसान की और गाओं के लोगों की दुस्मन है कि इसने सब धंदे चोपट कर ती आज इसलिए गाओं में कोई काम नहीं हो रहा है तो लोग मजदूर बिचार खाने को नहीं है तो बाहर जारा है और बाहर जा रहा है तो वहाँ भी काम नहीं मिला सो भगरां बचार ले चाहरा पैदल भगरा है कोई साइकलौ से आ कोई किसी चीज से आ रहा है तो बड़ी तरास्दी है बहुत गरीबी स्थ्ष में है हम लोग सब यह चाहते हैं आप लोगों से भी हम लोग यह चाहते हैं कि आप लोग कि थोड़ा सा अपने आप में बदलाव लाओं सबसे पहला काम तो यह कराओ के अपने बच्छों को बढ हो तो तुम्हारार अगर बच्चा इंसरी हो जाएगा कि आvestा हुआ उन्हें उन्हें हम भींक राली कि मिल लेगी उन्हें कई न कहीं न कहीं मिलेगी उन्हें अच्छा हो भी मिलों जा की को हैं ? यहूं बहुत्व तुम लोग कुछ करा करने के लिए और उससे चर्षा करने के लिए उसका खर देखने के लिए से भाज के लिए खासपूस की जोपड़ी है कोई भी जो जो केंद्र की सरकार जो प्रधान मंत्री आवासों की कड़नोरा पीटती रहती है लेकिन आपने देख लिया होगा और यहां और तमाम गाउं में आप देख लिए घासपूस के कच्चे मकाम है कोई इनकी मदद नहीं हो रहे हैं और ख समाजबादी पाइटी के जितने कार करता ललितपूर में जितने भी प्रवासी मजदूरा है सभी की मदद करने में हमारे सेकड़ों कार करता लगी रहे हैं उन्होंने मदद की है कुछ लों चुपके से मदद की है अपने अपने गाउं में मदद की है क्योंकि राष्टियत